दोस्तों, आप सभी whatsapp तो यूज करते ही होंगे और आपके सामने एक प्रॉब्लम आता है, हमेशा आता है। जैसे मान लीजिए कोई आपको कोई message भेजता है, उसके बाद delete for everyone कर देता है, यानी आपके message पढ़ने से पहले ही वो delete for everyone कर देता है। यानी जैसे मान लीजिए आपके दोस्त ने आपको message भेजा और आपने उस message को पढ़ा भी नहीं और उसने delete for every one कर दिया, तब आप सोचते हैं कि काश हम इस message को पढ़ पाते, आखिर क्या था इस message में। तो आज की इस वीडियो में ऐसा ही एक ट्रिक बताने वाला हूँ kaise आप delete for everyone का कोई अगर आपको message भेज के डिलीट कर देता है तो आप उसे kaise आसानी से पढ़ सकते हैं। तो चलिए जान लेते हैं। तो दोस्तों, जैसे मान लीजिए मेरे दोस्त ने message भेजा था और उसके बाद delete for everyone कर दिया, तो इस message को मैं देखना चाहता हूँ कि आखिर इसने क्या भेजा था, तो चलिए जान लेते हैं। तो दोस्तों, इसके लिए सबसे पहले आपको एक ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा जिसका नाम है नोटिस सेवर। इस ऐप का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाके आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। ऐसे तो बहुत सारे ऐप है, लेकिन मैं आपको यही रिकमेंड करता हूं कि यहाँ से आप किसी भी whatsapp मतलब ए टू जेड नोटिफिकेशन को यहाँ पे आपके सेव कर देता है। तो जैसे मान लीजिए मेरे दोस्त ने भेजा था ये message, उसे मैं देखना चाहता हूँ, तो यहाँ पे नोटिस सेवर ऐप को मैंने ओपन कर दिया। जैसे मान लीजिए आज ही आप इस ऐप को डाउनलोड कर लीजिए, क्योंकि आज के बाद कोई भी आपके message को यानी आपके whatsapp में message भेज के delete for everyone करेगा तो उसे आसानी से देख पाएंगे। देखने के लिए आप इस नोटिस सेवर ऐप को ओपन करना पड़ेगा और जिसने भी message भेजा, जैसे मान लीजिए माई जियो नंबर से मैंने खुद को message भेज के डिलीट कर दिया था, तो उसे देखना है तो यहाँ पर हम ओपन कर देते हैं और यहाँ पे सारा message आपको शो हो जाएगा। देख लीजिए, हाय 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 हाय, यही message आया था, यही message मैंने दूसरे फ़ोन से इस फ़ोन में भेजा था और मैंने delete for everyone कर दिया था। तो आप इसी तरीके से किसी का भी कभी भी कोई भी message देख सकते हैं। whatsapp का कोई भी डिलीट हो जाता है, वो डिलीट करता है delete for everyone, तो आप यहीं से आसानी से देख सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो आपके लिए लाता रहूँ। अभी के लिए इतना ही, thank you for watching.